हेलो फ्रेंड्स, मैं लोनी। आज मैं मेरे garden के लिए थोड़ा प्लांटर लेंगे। वो मेरे, मैं तो सब वेस्ट मटेरियल से ही करती हूँ तो मैं आज अपने Store room में आ गई हूँ। वहाँ पे देखेंगे कुछ प्लांटर है कि नहीं। तो चलिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा प्लीज़। तो चलिए मेरे Store room में। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। ओह my God, ये Store room का हालत कैसा हो रहा है। डर भी लगता है बारिश के दिन में ऐसे घुसने से, पर फिर भी मैं थोड़ा तो प्लांटर क्या लेंगे हम। वैसे तो यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अच्छा, तो ये सब ले सकते हैं ना, बड़ा भी है और अच्छा भी है। ये देखिए, ये अच्छा प्लांटर होगा, बनेगा। इसको थोड़ा मैं ये कर लूँगी, साफ़ सफाई करके ये कर लूँगी। और, और ये भी अच्छा है, ये भी ठीक है, इसको भी ले लेती हूँ। तो दो प्लांटर मेरा हो गया। और ये सब नहीं लेंगे क्योंकि ये ऐसे तो अच्छा ही है, लेकिन उस कुछ काम में ये सब मतलब ज़रूरत भी होता है, तो इसलिए ये सब मैं अभी नहीं ले रही हूँ, बाद में देखेंगे। तो और क्या लूँ, और वहाँ पर भी है। अच्छा, तो ये ले लेते हैं एक, ये ले लेते हैं। और, और ये ले सकते हैं ना, ये ठीक होगा। ये बड़ा भी है और यहाँ से इसको काट देने से ये बहुत अच्छा प्लांटर बनेगा। और देखती हूँ ये डी आई वाई भी कुछ कर सकते हैं इसको। तो ठीक है, इतना ही मुझे लगता है अभी के लिए इतना ही सफिशिएंट होगा। ये, ये तीन ले लिया और एक ये, ये देखिए, ये तीन पॉट्स को मैंने ये कर दिया है, पेंट कर दिया है। अभी देखिए, अभी ये तीनों कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए, इसमें मिट्टी भी भर भर के रख दिया है मैंने। ये देखिए, ये तीन पॉट मेरा रेडी हो गया। और ये एक देखिए, इसमें मैंने ये जो लाया था इसको मैंने ऊपर से काट दिया, एक ये एक पॉट बना लिया, मिट्टी भी भर दिया। और, और एक पॉट मैं दिखाऊंगी आपको, वो थोड़ा हैंग करके रखा है मैंने, और एक hanging planter बनाया मैंने। तो चलिए उसको भी देखते हैं। ये देखिए, ये ऊपर का हिस्सा मैंने ऐसे ही इसको ऐसे टांग दिया, इस पेड़ में तार टांग दिया। और ये एक हैंगिंग प्लांटर हो गया मेरा। तो उस पॉट से मैंने दो प्लांटर बना लिया। तो ठीक है दोस्तों, आप भी ऐसे वेस्ट मटेरियल से planters बनाइए। ये हैप्पी गार्डनिंग, बाय।